प्रथम तहलका न्यूज चैन सनेचिंग की वारदात को जपट मारों ने अंजाम दिया है आपको बता दे कि चैन सनेचिंग का पूरा मामला सीची टीवी केमरे में कैद हो गया दरसर बाइक सवार जपट मारों ने एक महिला को अपना शिकार बनाया और महिला के गले से आँग छपकते ही चेंड छपट ली इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता दे जो फरीदाबाद से आ रही है जहां जपट मारों के होंसले दिन बर दिन बुलंद होते जा रहे हैं और फरीदाबाद से इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है आपको बता दे कि फरीदाबाद में जपट मारों के होंस्रे लगातार बुलंद होते जा रहे हैं आपको बता दे कि जपट मार आए दिन नई से नई वारदातों को अंजाम देते नजर आते हैं आपको बता दे कि नया मामला फरीदाबाद की ज्वाहर कलोनी से सामने आया है जहां दिन दिहाडे चैन स्नेचिंग की वारदात को जपट मारों ने अंजाम दिया है आपको बता दे कि चेन स्नेचिंग का पूरा मामला सीसी टीवी कैमरे में कैद हो गया दरसल वाइक सवार जपट मारों ने एक महिला को अपना शिकार बनाया और महिला के गले से आग छपकते ही चेन छपट ली अपको बता दे कि फरीदाबाद में जपट मारों के हौंस्डे लगातार बुलंद होते जा रहे हैं या मामला वारिदाबाद की यहार कोलोनी से सामने आया है चैन स्नेचिंग की वारधात को जपट मारों ने अन्जाम दिया है आपको बता दे की चैն स्नेचिंग का पूरा मामला सिसी टीवी कैमरे में कैद हो गया दरअसल बाइक सवार जपट मारों ने महिला को अपना शिकार बनाया और महिला के गले से आग छपकते ही चेन छपट ली इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता दे जो फरीदाबाद से आ रही है जहाँ जपट मारों के होंसले दिन बाद दिन बुलंद होते जा रहे हैं और फरीदाबाद से इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है आपको बता दे कि फरीदाबाद में जपट मारों के होस्रे लगातार बुलंद होते जा रहे हैं आपको बता दे कि जपट मार आए दिन नई से नई वार्दातों को अंजाम देते नजर आते हैं आपको बता दे कि नया मामला फरीदाबाद की ज्वाहर कलोनी से सामने आया है जहां दिन दिहाडे चेन स्नेचिंग की वार्दात को जपट मारों ने अंजाम दिया है आपको बता दे कि चेन स्नेचिंग का पूरा मामला CCTV केमरे में कैद हो गया दरसल वाइक सवार जपट मारों ने महिला को अपना शिकार बनाया और महिला के गले से आग जपकते ही चेन जपट ली इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता दे जो फरीदाबाद से आ रही है जपट मारों के होस्टे दिन बर दिन बुलंद होते जा रहे हैं